हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं miscellaneous exercise on chapter number 6 का क्वेश्चन नंबर 20 देखते हैं क्या है। The slope of the tangent to the curve, हमें यहाँ पे दो कर्व की इक्वेशन दे रखी है at the point two comma minus one is. Question देखो क्या है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कई बार क्या करता है, ऑप्शन ना देके डायरेक्ट क्वेश्चन दे देगा, तो किस तरीके से करेंगे वो देखो। हमें क्या दे रखी है, कर्व की इक्वेशन दे रखी है, हमें स्लोप ऑफ टेंजेंट निकालनी है इस पॉइंट पे। तो कैसे निकालेंगे, सबसे पहले कर्व देखो हमारे पास क्या है, x equal to t square plus three t minus eight, और दूसरी कर्व क्या है, y equal to two t square minus two t minus five. अब यहाँ पे x का डेरिवेटिव करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, dx by d t equal to t square का टू टी प्लस थ्री हो गया। यहाँ पे y का dy by d t equal to two two जा फोर टी माइनस टू हो गया। तो मेरे पास dx by D T आ गया, dy by D T आ गया। स्लोप कैसे निकलती है हमारी, dy by dx equal to dy by d t upon में dx by D T से। तो यहाँ पे dy by D T क्या है, फोर टी माइनस टू अपॉन में dx by D T क्या है, टू टी प्लस थ्री। ये आगे मेरे पास स्लोप। अब यहाँ पे मुझे चाहिए t की वैल्यू, तभी तो हम यहाँ पे न्यूमेरिकल रिजल्ट निकाल सकते हैं अपना, अदरवाइज हमारे पास स्लोप आ चुकी फोर टी माइनस टू अपॉन में टू टी प्लस थ्री। अब इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, देखो हमारे पास कर्व क्या दे रखी है, x equal to t square plus three t minus eight, और पॉइंट क्या दे रखे हैं हमें, टू और माइनस वन दे रखा है। ये एक्स एक्सिस का पॉइंट है, ये वाई एक्सिस का। अगर वाई वाली अगर कर्व यूज कर रहे हो तो वाई पॉइंट को यूज करेंगे, एक्स कर्व को यूज कर रहे हैं तो एक्स पॉइंट को यूज करेंगे। यहाँ पे एक्स की वैल्यू टू पुट कर दो, two equal to t square plus three t minus eight, तो यहाँ पे t square plus three t, two इस तरफ आएगा तो माइनस का टेन इक्वल टू जीरो हो गया। इसके फैक्टर कर लो, यहाँ पे फैक्टर करें, मल्टीप्लाई करें तो टेन आए, एड सब्ट्रैक्ट करें तो थ्री आए, तो क्या हो गया टी स्क्वायर प्लस का फाइव टी माइनस का two t minus ten equal to zero. यहां से टी कॉमन तो टी प्लस फाइव आ गया, यहां पे माइनस टू कॉमन तो अंदर क्या आ गया टी प्लस फाइव। तो एक तो आ गया टी प्लस फाइव फैक्टर आ गया मेरा, एक टी माइनस टू फैक्टर आ गया। यहां से टी की वैल्यू क्या आ जाएगी माइनस फाइव, यहां से टी की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारी टू आ जाएगी। अब टी की वैल्यू कौन सी लें, मेन बात वो आती है। हम क्या करेंगे, सिंपली बस अपनी वैल्यूज को पुट करके देख लेंगे कि कौन सी में इक्वल वैल्यू आ रही है। इस वैल्यू को क्या करो, दूसरी कर्व की इक्वेशन में पुट करके देख लो। क्या थी हमारे पास, y equal to two t square minus two t minus five. Y की वैल्यू क्या है minus one equal to two into t की वैल्यू जब हम माइनस फाइव लेंगे, t equal to minus five पे चेक कर रहे हैं तो यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस फाइव का square minus two multiply minus five minus five, तो minus one equal to minus five का स्क्वायर क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी।
Minus minus plus five two जा टेन माइनस फाइव, ये क्या आ गया not equal, तो ये टी की वैल्यू हमारी ये पॉसिबल नहीं हो सकती। तो दूसरी वैल्यू पॉसिबल हो जाएगी, t equal to two put करोगे ना तो minus one equal to minus one आ जाएगा। तो at t equal to two slope d y by d x equal to क्या हो जाएगी, फोर टी माइनस टू अपॉन में टू टी प्लस थ्री थी, तो टी की वैल्यू पुट कर लो, four multiply two minus two upon में two multiply two plus three, तो क्या आ गया यहाँ पे फोर टू जा एट माइनस टू क्या हो गया सिक्स, टू टू जा फोर और थ्री सेवन, तो हमारी स्लोप क्या आ गई सिक्स बाय सेवन। अब ऑप्शन देखो क्या आ गया, B option is the correct option. समझ में आ गया किस तरीके से करना है। कोई भी दिक्कत लगे आप मुझसे पूछिए, अदरवाइज nexa classes को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। आपका अपना चैनल है, थोड़ा सा सपोर्ट करिए। Thank you students for your love and support for Nexa classes. Thanks.